आज हम जिन कार्बनिक यौगिकों के विषय में जानने जा रहे हैं वो कार्बनिक यौगिक प्रकृति में सुगंध और स्वाद प्रदान करने के लिए जाने जाते हैं। ये कार्बनिक यौगिक हैं एल्डिहाइड, कीटोन तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल। घरों में आपने वेनिला एसेंस का उपयोग तो किया ही होगा, जिससे हम केक में फ्लेवर या खुशबू देने के लिए उपयोग में लाते हैं। यह भी एक प्रकार का एल्डिहाइड ही है जो कि वेनिलिन के नाम से जाना जाता है और इसमें जो वेनिलिन है यह हमें वेनिला सेम से प्राप्त होता है। इसी प्रकार का एक एल्डिहाइड है जिसे हम सैलिसिल्डिहाइड कहते हैं, जिसकी संरचना भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। यह हमें मेडोस्वीट से प्राप्त होता है। यह भी सुगंध देने के लिए काम में आता है, फ्लेवर देने के लिए उपयोग में लाया जाता है। इसी तरह से दालचीनी, इसका उपयोग भी आप करते हैं। दालचीनी जिसकी खुशबू से हमारे खाने में स्वाद आ जाता है और इसका में जो एल्डिहाइड उपयोग में आता है, इसमें जो उपस्थित एल्डिहाइड है वह होता है सिनेमेल्डिहाइड, जिसकी संरचना भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी तरह से हम देखें कि बहुत सारे जो खाद्य पदार्थ हैं तथा बहुत सी औषधियाँ हैं, उनमें फ्लेवर तथा सुगंध देने के लिए सुग-, इनका उपयोग किया जाता है। इसी तरह से इनके कुछ यौगिक ऐसे भी हैं जिन्हें विलायक के तौर पर उपयोग किया जाता है, जैसे कि एसीटोन या फिर कुछ कंपाउंड्स का उपयोग एडहेसिव चिपकाने वाले ग्लू बनाने के लिए भी इनका उपयोग किया जाता है। इतना ही नहीं, ये कार्बनिक यौगिक जीवों में होने वाली जैव रासायनिक अभिक्रियाओं के लिए भी जिम्मेदार होते हैं। जैसे कि हम देखें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जिसमें कि पौधे कार्बन डाइऑक्साइड, अ, तथा, अ, जल का उपयोग करके सूर्य के प्रकाश में पर्णहरिम की उपस्थिति में, अ, ग्लूकोज का निर्माण करते हैं। तो ये ग्लूकोज भी, यहाँ पर आप ये संरचना देखें तो ये ग्लूकोज भी एक पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड ही होते हैं। तो इस तरह से हम देखें हमारे, अ, दैनिक जीवन में या फिर औद्योगिक रूप से उपयोग होने वाले बहुत से, अ, वस्तुओं में, जैसे कि, अ, पेंट, रेजिन, परफ्यूम, प्लास्टिक तथा वस्त्र के निर्माण में इन कार्बनिक यौगिकों यानी कि एल्डिहाइड, KETONS तथा कार्बोक्सिलिक अम्लों का उपयोग किया जाता है। तो आइए अब हम जानते हैं इन सभी कार्बनिक यौगिकों के विषय में। सबसे पहले हम जानेंगे एल्डिहाइड तथा KETONS के बारे में और उसके बाद हम कार्बोक्सिलिक अम्ल तथा उनके डेरिवेटिव्स के विषय में जानेंगे।
आइए जानते हैं इन यौगिकों की संरचना। पिछले अध्याय में हमने अल्कोहल, फिनॉल तथा ईथर के विषय में जाना। यहाँ पर हम देखें कि जो अल्कोहल, फिनॉल तथा ईथर थे उनमें उनकी जो संरचना थी उसमें कार्बन और ऑक्सीजन के बीच एकल बंध पाया जाता था। जैसे कि यहाँ पर हमने देखा अल्कोहल आर ओ एच जिसका सामान्य सूत्र होता है। यहाँ पर हम देखें कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच एकल बंध होता है। इसी तरह से हमने देखा कि जो फिनॉल है उनमें एक बेंजीन रिंग थी तथा उससे जुड़े हुए ऑक्सीजन ओ एच में हम देखें कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच यहाँ पर भी एकल बंध था। इसी तरह से ईथर जिनका सामान्य सूत्र था यहाँ पर आर ओ आर, वहाँ पर भी हम देखें कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच एकल बंध पाया जाता था। लेकिन यहाँ पर हम जो यौगिकों का अध्ययन करने जा रहे हैं यानी कि एल्डिहाइड, KETONS तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल, इनकी संरचना में एक मुख्य समूह पाया जाता है जिसे हम कार्बोनिल समूह कहते हैं। और यहाँ पर हम देखेंगे कि कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य एक द्विबंध पाया जाता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कार्बोनिल समूह जिसमें कि कार्बन की चारों संयोजकताओं में से दो संयोजकता ऑक्सीजन के द्वारा पूरी हो रही है, जबकि दो अन्य संयोजकता दो भिन्न-भिन्न समूहों के द्वारा पूरी होती है। तो इस तरह से कार्बोनिल कार्बन में जो कार्बन होता है यह मुख्य रूप से आ, क्योंकि यहाँ पर द्विबंध उपस्थित है तो इस प्रकार से इसमें जो संकरण की स्थिति होती है वह sp2 संकरण होती है। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो कार्बोनिल कार्बन के कार्बन से जुड़े हुए अन्य दो समूह हैं उनमें कौन-कौन से तत्व या प्रतिस्थापी उपस्थित होंगे, इसके आधार पर ही हम इन्हें भिन्न-भिन्न कैटेगरी में बांट सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं यदि इस कार्बोनिल समूह में से एक जो दो बंध है वह तो ऑक्सीजन के साथ उपस्थित है, इसके अलावा बाकी के जो शेष दो आबंध हैं उसमें से यदि एक एल्किल समूह उपस्थित हो तथा दूसरा हाइड्रोजन उपस्थित हो तो इस प्रकार से यौगिकों की जो कैटेगरी प्राप्त हमें होगी उन सभी को हम एक साथ एल्डिहाइड कहते हैं। यानी कि इनका सामान्य सूत्र होगा आर सी एच ओ। दूसरी ओर यदि कार्बन से जुड़े हुए जो अन्य दो समूह हैं उसमें यदि दोनों ही एल्किल समूह हो तो उस स्थिति में कार्बनिक यौगिकों का जो दूसरी कैटेगरी हमें प्राप्त होगी उसे हम कहेंगे कीटोन। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं R C double bond O R. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो कार्बोनिल समूह है सी डबल बॉन्ड ओ है उसके दोनों ओर एल्किल समूह जुड़े हुए हैं।
इसके बाद यदि हम यहाँ पर देखें तीसरा समूह, यदि कार्बन से जुड़े हुए सी डबल बॉन्ड ओ, इसके बाद जो कार्बन से जुड़े हुए एक एल्किल समूह हो और दूसरी ओर यहाँ पर ओ एच समूह उपस्थित हो, या हम सीधे कह लें कि जहाँ पर कार्बन और एक तो कार्बन के साथ बंध बना रहा है और जो दूसरा बंध है वह ऑक्सीजन के साथ बना रहा है। तो इस प्रकार की जो संरचना हमें प्राप्त होती है उन सारी संरचनाओं से युक्त यौगिकों को हम CARBOXYLIC ACID कहते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि एल्डिहाइड में जो कार्बन है उसमें उसकी पहली जो दो संयोजकताएं हैं वो ऑक्सीजन के द्वारा पूरी हो रही हैं। इसके अलावा जो दो अन्य संयोजकताएं हैं वह एक तो कार्बन से पूरी हो रही है और दूसरी यहाँ पर हाइड्रोजन से। कीटोन में दोनों संयोजकताएं हैं वह कार्बन दोनों जगह पर कार्बन से पूरी हो रही हैं, जबकि कार्बोक्सिलिक अम्ल में कार्बन की जो दोनों संयोजकताएं हैं वह एक तरफ कार्बन से और दूसरी तरफ ऑक्सीजन से पूरी हो रही है। तो इस प्रकार से हम देखें कि हमें मुख्य रूप से तीन कार्बनिक यौगिकों की कैटेगरी प्राप्त होती है। अब यहाँ पर हम देखें जो कार्बोक्सिलिक अम्ल है इसमें भी इससे जुड़ा कार्बन से जुड़ा हुआ जो ओ एच समूह है इसमें भी यदि हम हाइड्रोजन या पूरे हाइड्रोक्सिल समूह को अन्य भिन्न-भिन्न समूहों से प्रतिस्थापित कर दें तो हमें कार्बनिक यौगिकों की अन्य श्रेणियां कैटेगरी प्राप्त हो जाती हैं। उदाहरण के लिए यदि हम इसमें उपस्थित जो ओ एच समूह है उसके हाइड्रोजन को एक एल्किल समूह से प्रतिस्थापित कर दें तो हमें जो सामान्य सूत्र प्राप्त हो जाएगा वह होगा R C double bond O O R. और इस प्रकार के जो कैटेगरी वाले कार्बनिक यौगिक होते हैं उन्हें हम एस्टर कहते हैं। दूसरी ओर यहाँ पर हम यदि हाइड्रोजन को विस्थापित करके यहाँ पर पुनः C double bond O R समूह जोड़ दें, यानी कि जो पहले ऑक्सीजन परमाणु के पहले जो जुड़ा हुआ है समूह C double bond O R, वही हम ऑक्सीजन के साथ दूसरी ओर भी रख दें C double bond O R, तो इस प्रकार का जो कार्बनिक यौगिकों का समूह हमें प्राप्त होगा उसे हम कहते हैं एसिड एनहाइड्राइड। इसके बाद हम देखें कि यदि कार्बोक्सिलिक अम्ल के कार्बन से जुड़े हुए जो ओ एच समूह हो, यदि हम इसको पूरी तरह से ओ एच समूह को हटाकर वहां पर एक क्लोरो समूह ले आए तो कार्बनिक यौगिकों का एक नया समूह हमें प्राप्त होता है जिसे कहा जाता है एसिल क्लोराइड। इसी तरह से यदि हम ओ एच समूह को एक एमीन समूह यानी कि एन एच टू समूह से प्रतिस्थापित कर दें तो हमें कार्बनिक यौगिकों का एक नया समूह प्राप्त होगा जिसे कहा जाता है एसिड अमाइड।
तो आपने देखा कि मुख्य रूप से एल्डिहाइड, कीटोन तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल कार्बनिक यौगिक हमें प्राप्त होते हैं, लेकिन यदि हम कार्बोक्सिलिक अम्ल से जुड़े हुए, जो कार्बन से जुड़े हुए OH समूह हैं, उन्हें हम भिन्न-भिन्न प्रतिस्थापियों के द्वारा प्रतिस्थापित कर दें तो यहाँ पर हमें कार्बनिक यौगिकों की अलग-अलग श्रेणियाँ प्राप्त हो जाती हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हम देखें, क्योंकि ये CARBOXYLIC ACID के द्वारा इसके हाइड्रोजन या हाइड्रोक्सिल समूह को प्रतिस्थापित करके प्राप्त होते हैं, इसलिए इन्हें हम कार्बोक्सिलिक अम्ल के व्युत्पन्न के नाम से जानते हैं। तो इस अध्याय में हम सबसे पहले एल्डिहाइड तथा KETONES के विषय में विस्तार से जानेंगे और उसके बाद हम कार्बोक्सिलिक समूह तथा उसके व्युत्पन्नों के विषय में जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं हम एल्डिहाइड और कीटोन से। सबसे पहले यहाँ पर हम जानेंगे एल्डिहाइड और कीटोनों का नामकरण। तो एल्डिहाइड और कीटोन का नामकरण दोनों पद्धतियों से किया जाता है, सामान्य पद्धति के द्वारा भी और इनकी आईयूपीएसी पद्धति के द्वारा भी हम इनका नामकरण करते हैं। ज़्यादातर एल्डिहाइड और कीटोन अपने आईयूपीएसी पद्धति के नाम से ज़्यादा ये अपने सामान्य नाम से भी जाने जाते हैं। और तो चलिए देखते हैं इनका सामान्य नाम किस प्रकार से दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं एक कंपाउंड दिया हुआ है HCHO। यह एक एल्डिहाइड है क्योंकि यहाँ पर CHO समूह उपस्थित है। तो यहाँ पर जो एल्डिहाइड है उनका सामान्य नामकरण करने के लिए हम यह जिस भी कार्बोक्सिलिक अम्ल का व्युत्पन्न होता है और यह किस कार्बोक्सिलिक अम्ल का व्युत्पन्न है उसे हम इसकी कार्बन संख्या से पहचान सकते हैं। तो यह एल्डिहाइड जिस कार्बोक्सिलिक अम्ल का व्युत्पन्न होता है उसके अंग्रेजी नाम के बाद एल्डिहाइड शब्द जोड़कर इसका जो अंग्रेजी नाम होता है उसके इक एसिड को हटाकर उसके जगह पर हम एल्डिहाइड सफिक्स जोड़कर इसका नामकरण करते हैं। जैसे कि यहाँ पर सूत्र है HCHO। तो यहाँ पर चूंकि एक कार्बन है और एक कार्बन वाला जो कार्बोक्सिलिक अम्ल होता है वह होता है फॉर्मिक अम्ल। तो यह फॉर्मिक अम्ल का व्युत्पन्न है, अतः इसका नामकरण करने के लिए हम फॉर्मिक अम्ल जो एक फॉर्मिक एसिड है उसके इक एसिड जो यहाँ पर सफिक्स है उसको हटा देंगे और उसके स्थान पर हम एल्डिहाइड जोड़ देंगे, तो इसका नाम हो जाएगा फॉर्म एल्डिहाइड। उसी तरह से यहाँ पर दूसरा सूत्र आपको दिख रहा है, C H three C H O. यह है इसका जो सामान्य नाम है वह है एसीटल्डिहाइड, क्योंकि हम जानते हैं यह दो कार्बन वाले एसिटिक अम्ल का व्युत्पन्न है और एसिटिक एसिड के अंत के एक एसिड को हटाकर हम यहाँ पर एल्डिहाइड जोड़ देंगे, तो इसका नाम हो जाएगा एसीटल्डिहाइड। इसी तरह से यहाँ पर हम लें, जो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग से जुड़ा हुआ सी एच ओ समूह है। तो इस चूंकि यह जो है बेंजोइक एसिड का डेरिवेटिव है और बेंजोइक एसिड के एक एसिड को हटाकर उसके पीछे हम एल्डिहाइड जोड़ेंगे, तो इसका नाम हो जाएगा बेंजल्डिहाइड। तो इस तरह से एल्डिहाइड का सामान्य नामकरण किया जाता है। यदि यहाँ पर कार्बन श्रृंखला अधिक होती है तथा कार्बन श्रृंखला में प्रतिस्थापी उपस्थित होते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो कार्बन श्रृंखला है उसमें कार्बन का अंकन करने के लिए ग्रीक अल्फ़ाबेट का उपयोग किया जाता है। तो ग्रीक जो अल्फ़ा, बीटा, गैमा, डेल्टा आदि यहाँ पर संकेतों का उपयोग हम करते हैं और अल्फ़ा कार्बन उस कार्बन को दिया जाता है जो कि क्रियात्मक समूह यानी कि एल्डिहाइड समूह से सीधे जुड़ा हुआ होता है। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सी एच ओ समूह से जुड़ा हुआ है C H two C H जिससे जुड़ा हुआ है एक बी आर तथा उसके बाद है सी एच थ्री समूह। तो चूंकि यहाँ पर कार्बन एल्डिहाइड समूह है, सी एच ओ समूह से जुड़ा हुआ जो पहला कार्बन है उसे हम अल्फा कार्बन कहेंगे तथा उसके बाद वाला जो कार्बन होगा बीटा और उसके बाद वाला कार्बन होगा गैमा। अब यहाँ पर हम देखें कि जो बीटा कार्बन है उससे ब्रोमो समूह जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर प्रतिस्थापी की स्थिति को दर्शाने के लिए हम कार्बन का जो अंकन है उसका उपयोग करेंगे और इसका नाम हो जाएगा बीटा ब्रोमो। और साथ ही साथ यहाँ पर हम कार्बन की कुल संख्या यदि देखें तो यहाँ पर चार कार्बन हैं और चार कार्बन से तात्पर्य है कि यह चार कार्बन वाले ब्यूटेन का डेरिवेटिव है। तो इस तरह से इसका नाम हो जाएगा बीटा ब्रोमो ब्यूटेरेल्डिहाइड। इसी तरह से यहाँ पर एक और उदाहरण हम ले सकते हैं। यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि सी एच ओ समूह से जुड़ा हुआ जो यहाँ पर तीन कार्बन जुड़े हुए हैं, इसमें से जो पहला अल्फा कार्बन है उससे एक हाइड्रोक्सी समूह जुड़ा हुआ है तथा उसके बाद बीटा कार्बन है और उसके बाद गामा कार्बन है। तो यहाँ पर भी हम जो अल्फा समूह से हाइड्रोक्सी समूह जुड़ा हुआ है तो यहाँ पर हम प्रतिस्थापी के रूप में इसे नाम देंगे अल्फा हाइड्रोक्सी। और चूंकि यहाँ पर भी देख रहे हैं हम कि चार कार्बन है और इसलिए इसका नाम हो जाएगा अल्फा हाइड्रोक्सी ब्यूटेरेल्डिहाइड। तो इस तरह से हम देखते हैं कि एल्डिहाइडों का नामकरण करने के लिए हम जो भी कार्बोक्सिलिक अम्ल से ये प्राप्त होता है उसका अंग्रेजी नाम देते हैं और उसके नाम के अंत से एक एसिड हटाकर उसके पीछे सफिक्स के तौर पर एल्डिहाइड जोड़ देते हैं। आइए अब कुछ उदाहरण लेते हैं कीटोनों का और उनका सामान्य नामकरण किस तरह से किया जाता है। तो कीटोनों का सामान्य नामकरण करने के लिए यहाँ पर जो भी कीटोनिक समूह होता है, यहाँ पर हम देखेंगे कि कीटोनिक समूह हमेशा श्रृंखला के मध्य में उपस्थित होता है। तो जो कीटोनिक समूह है उससे जुड़े हुए जो एल्किल या एरिल समूह होते हैं उनका नामकरण किया जाता है और उसके बाद उनके नाम के बाद अल्फ़ाबेटिकली उनका नाम लिखने के बाद अंत में कीटोन सफिक्स जोड़ दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर उदाहरण हम ले रहे हैं C H three C double bond O C H three. अब यहाँ पर जो कीटोनिक समूह मध्य में उपस्थित है उसके दोनों ओर मिथाइल मूलक उपस्थित हैं और चूंकि इनकी संख्या दो है तथा ये समान है और इसलिए इसका जो नाम होगा वो होगा डाई मेथिल कीटोन और इसे डाईमेथिल कीटोन, इसे सामान्य नाम एसीटोन के नाम से भी जाना जाता है। इसी तरह से एक और उदाहरण हम लेते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो कीटोनिक समूह है उससे एक और सी एच थ्री समूह जुड़ा हुआ है तथा मिथाइल समूह जुड़ा हुआ है तथा दूसरी ओर यहाँ पर एथाइल समूह जुड़ा हुआ है। तो यहाँ पर अल्फाबेटिकली एथाइल पहले आएगा तो इसका नाम हो जाएगा एथाइल मेथिल कीटोन। तो इसी तरह से यदि यहाँ पर एक प्रतिस्थापी भी कार्बन जो श्रृंखला है उसमें प्रतिस्थापी भी उपस्थित है तो उनका स्थिति दर्शाने के लिए हम कार्बन जो श्रृंखला है उनका ग्रीक संकेतों के द्वारा इनका क्रमांकन करते हैं। तो यहाँ पर हम देखें कि जो कीटोनिक समूह है वह मध्य में उपस्थित है और उससे जुड़े हुए यहाँ पर बाईं ओर भी दो कार्बन है जबकि दाईं ओर भी दो कार्बन हैं। तो यहाँ पर हम यदि बाईं ओर वालों को अल्फा बीटा नाम देते हैं तो उसी तरह से दाईं ओर वाले जो कार्बन है उसमें भी हम अल्फा बीटा यहाँ पर नाम देंगे और अंतर करने के लिए हम यहाँ पर अल्फा डैश बीटा डैश का चिन्हांकन करते हैं। और इस तरह से हम देखें कि ये जो हमारे पास उदाहरण है उसमें हम देख रहे हैं कि एक बीटा पोजीशन पर ब्रोमो प्रतिस्थापी है तथा एक अल्फा डैश पोजीशन पर ब्रोमो प्रतिस्थापी है। तो इस तरह से इसका जो प्रतिस्थापियों की स्थिति दर्शाते हुए हम इनका नामकरण करेंगे। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसका नाम हो जाएगा अल्फा डैश बीटा डाइब्रोमो कीटोन।
तो इस तरह से यहाँ पर हम इनका नामकरण करते हैं। इसी तरह से यदि कीटोनिक समूह के एक ओर एल्किल समूह हो तथा दूसरी ओर यहाँ पर फेनिल समूह उपस्थित हो, तो यहाँ पर जो एल्किल समूह है वह एसिल समूह है उसे प्रीफिक्स के रूप में लिखा जाता है तथा जो एरोमेटिक समूह है उसे सफिक्स के रूप में फिनोन के रूप में लिखा जाता है। जैसे कि यहाँ पर हम एक उदाहरण देख सकते हैं। यहाँ पर उदाहरण है, एक बेंजीन रिंग है जिससे जो, जो कीटोनिक समूह है उससे जुड़ी हुई एक और बेंजीन रिंग है तथा एक और मिथाइल समूह उपस्थित है। तो चूंकि यहाँ पर हम देखें कि दो कार्बन हैं तो इसलिए यहाँ पर जो एसिल समूह होगा वह एसीटो होगा तथा उसके पीछे हम जोड़ेंगे फिनोन, तो इसका नाम हो जाएगा एसीटोफिनोन। इसी तरह से मान लीजिए कीटोनिक समूह से जुड़े हुए दोनों समूह फेनिल समूह हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर भी हम देखें कि जो एक फेनिल समूह है क्योंकि यह बेंजीन के रूप में है और तो इसे हम कहेंगे बेंजो तथा उसके पीछे सफिक्स जोड़ा जाएगा फिनोन, तो इसका नाम हो जाएगा बेंजोफिनोन। तो इस तरह से हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों का सामान्य पद्धति से नामकरण करते हैं। आइए अब हम जानते हैं एल्डिहाइड एवं कीटोनों का आईयूपीएसी पद्धति के अनुसार नामकरण किस प्रकार से किया जाता है। इनका नामकरण करने के लिए भी हम उन्हीं नियमों का पालन करते हैं जिसका हमने कक्षा 11 में कार्बनिक यौगिकों के नामकरण के अंतर्गत अध्ययन किया था। केवल कुछ चीजें हमें यहाँ पर ध्यान देनी होती हैं। एक तो ये कि यहाँ पर हम देखें कि जो एल्डिहाइड समूह होता है, यदि हम एल्डिहाइड का नामकरण पहले देखें तो हम देखें जो एल्डिहाइड समूह होता है वह यदि जो हम मुख्य श्रृंखला में शामिल है, एल्डिहाइड समूह का जो कार्बन है यदि वह मुख्य श्रृंखला में शामिल होता है तब हम इसके लिए सफिक्स अल का उपयोग करते हैं, सफिक्स ए एल अल का उपयोग करेंगे। लेकिन यदि यहाँ पर जो एल्डिहाइड समूह का कार्बन है वह मुख्य श्रृंखला में शामिल नहीं हो पाता है तो ऐसे स्थिति में हम जो मुख्य श्रृंखला का नामकरण करने के बाद जो सफिक्स के तौर पर हम पूरा कार्ब एल्डिहाइड लिखते हैं। एल्डिहाइड समूह के लिए हम कार्ब एल्डिहाइड शब्द का सफिक्स का उपयोग करेंगे। इसी तरह से यदि यहाँ पर हम जो कीटोन है उनके नामकरण के लिए हम एल्किल मूलकों का नामकरण करने के बाद अंत में ओन सफिक्स का उपयोग करेंगे। तो आइए कुछ उदाहरण के द्वारा हम एल्डिहाइड तथा कीटोनों के नामकरण को समझते हैं। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक उदाहरण है जिसमें कि आप देख रहे हैं एक एल्डिहाइड समूह सी डबल बॉन्ड ओ एच दिख रहा है तथा उससे जुड़ा हुआ एक सी एच टू समूह है और उसके बाद सी एच थ्री समूह है। तो यहाँ पर हम देखें कि चूंकि यहाँ पर एल्डिहाइड समूह है और इसे ही प्रेफरेंस देंगे, साथ ही साथ हम जानते हैं कि जो भी कार्बन युक्त क्रियात्मक समूह होते हैं उनके कार्बन को मुख्य श्रृंखला में शामिल किया जाता है। तो इस तरह से हम एल्डिहाइड समूह वाले कार्बन को पहला क्रमांक देंगे और उसके बाद हम दूसरा और तीसरा क्रमांक देंगे। अब हम इसका नामकरण करेंगे। नामकरण करने के लिए सबसे पहले हम देख रहे हैं कि यहाँ पर तीन कार्बन उपस्थित हैं और तीन कार्बन उपस्थित होने का तात्पर्य यह है कि यह प्रोपेन का व्युत्पन्न है। साथ ही साथ यहाँ हम यहाँ देख रहे हैं कि सभी जो बंध हैं वह एकल बंध है, यानी कि ये संतृप्त हाइड्रोकार्बन है और इस तरह से इसका नाम हो जाएगा प्रोपेन। लेकिन आ, साथ में चूंकि यहाँ पर एल्डिहाइड समूह है और इसे आ, इसके लिए हम सफिक्स यूज करते हैं ए एल, तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्रोपेनल, प्रोपेन ए एल। साथ ही साथ मैं यहाँ पर बता दूं कि चूंकि प्रोपेन के अंत में जो ई है और साथ में जब हम ए एल लिख रहे हैं तो यहाँ पर जो वॉवेल्स हैं वो रिपीट हो रहे हैं, तो इसके लिए जो प्रोपेन के अंत का ई है उसे हम वहाँ से विलोपित कर देंगे और इस तरह से यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा प्रोपेनल। इसी तरह से हम एक ऐसा उदाहरण अब लेते हैं जिसमें कि एल्डिहाइड समूह को मुख्य श्रृंखला में शामिल नहीं किया जाएगा। यहाँ पर हम एक देख रहे हैं कि एल्डिहाइड समूह है सी डबल बॉन्ड ओ एच और तीन कार्बन की रिंग उपस्थित है और इस तरह से ये प्रोपेन का डेरिवेटिव होगा और इस तरह से यहाँ पर चूंकि ये रिंग है और इसलिए हम इसके लिए प्रीफिक्स यूज करेंगे साइक्लो, तो यहाँ पर हो जाएगा साइक्लोप्रोपेन। और चूंकि ये जो एल्डिहाइड समूह है उसे हमने मुख्य रिंग में शामिल नहीं किया है तो इसलिए इसके लिए हम पूरा लिख, नाम लिखेंगे कार्ब एल्डिहाइड। तो इस कंपाउंड का पूरा नाम हो जाएगा साइक्लोप्रोपेन कार्ब एल्डिहाइड। इसी तरह से आ, हम आ, कुछ कीटोन का उदाहरण लेते हैं। आइए अब हम एक उदाहरण कीटोन का लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास दिख रहा है जो कीटोनिक समूह है सी डबल बॉन्ड ओ, उससे जुड़े हुए दो मेथिल समूह इससे जुड़े हुए हैं, C H three C double bond O C H three. तो यहाँ पर हम देखें कि प्रायः जो कीटोनिक समूह होते हैं वो श्रृंखला के मध्य में ही उपस्थित होते हैं और इसलिए हम यहाँ पर क्रियात्मक समूह होते हुए भी इसके कार्बन को हम पहला क्रमांकन नहीं दे पाते हैं। लेकिन हमें जो लंबी श्रृंखला है तो उस समय हमें पूरी कोशिश करनी चाहिए कि क्रमांकन उस तरफ से हो जिधर पर कीटोनिक समूह समीप हो, पास में हो। तो यहाँ पर हम देखें कि यदि हम दाईं ओर से अंकन करें या बाईं ओर से, दोनों ओर से यहाँ पर जो कीटोनिक समूह है वह दूसरे नंबर कार्बन पर उपस्थित है। तो यहाँ पर हम देखें, यहाँ पर जो कार्बन श्रृंखला में तीन कार्बन है, एक, दो और तीन, तथा जो कीटोनिक समूह है वह सेकंड कार्बन है। तो इस तरह से तीन कार्बन युक्त एल्केन का व्युत्पन्न है, इसलिए इसका जो प्रीफिक्स हो जाएगा वो हो जाएगा प्रोपेन। साथ ही क्योंकि यहाँ पर ओन है, कीटोन उपस्थित है और इसके लिए सफिक्स यूज किया जाता है ओ एन ई, ओन। साथ ही जो कीटोन की पोजीशन दर्शाने के लिए हम अंकन इसका जो दूसरा अंक है उसे लिखेंगे। तो इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा प्रोपेन टू ओन। इसी तरह से हम एक और उदाहरण लेते हैं, ये भी एक स्पेशल उदाहरण है जिसमें कि हम देख रहे हैं कि कीटोनिक समूह सी डबल बॉन्ड ओ से एक तरफ मेथिल समूह जुड़ा हुआ है तथा एक तरफ एक तीन कार्बन युक्त रिंग उपस्थित है। तो यहाँ पर हम देखें कि इससे हम एक साथ इसका नामांकन नहीं कर पाएंगे और इसलिए हम यहाँ पर जो एसिल समूह है C double bond O C H three, ये जो समूह है इसको मुख्य श्रृंखला मानते हुए यहाँ पर अब हम जो कीटोनिक समूह है उसके कार्बन को पहला क्रमांक दे सकते हैं और यहाँ पर ये वन टू दो कार्बन वाले ये एल्केन का व्युत्पन्न कहलाएगा। साथ ही साथ जो रिंग है उपस्थित है उसे भी हम यहाँ पर प्रतिस्थापी के तौर पर लिखेंगे। तो यहाँ पर जो रिंग हो जाएगी वह होगी साइक्लोप्रोपेन और चूंकि ये पोजीशन पहले वाले कार्बन से जुड़ा हुआ है इसलिए हम लिखेंगे वन साइक्लोप्रोपेन और चूंकि ये इसमें मुख्य कार्बन श्रृंखला में दो कार्बन है और इसलिए इसका नाम हो जाएगा एसी एथेनोन। तो कुल मिलाकर इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा वन साइक्लो प्रोपिल एथेनोन। तो इस तरह से इस कंपाउंड का नाम होगा। तो यहाँ पर हमने दोनों परिस्थितियाँ देखी हैं, जबकि एल्डिहाइड में भी हमने देखा कि कहाँ पर हम कार्बन जो एल्डिहाइड समूह के कार्बन को मुख्य श्रृंखला में शामिल करते हैं उस समय हम इसका नामकरण कैसे करेंगे, और जब हम इसे मुख्य श्रृंखला में शामिल नहीं करते हैं, इसे अलग से लिखते हैं, उस समय हम इसका नामकरण किस प्रकार से करेंगे। आइए कुछ भिन्न भिन्न प्रकार के उदाहरणों को लेकर हम इसे और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
अगला उदाहरण हमारे सामने है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सी एच ओ समूह यानी कि एल्डिहाइड समूह उपस्थित है, साथ ही यहाँ पर उससे जुड़ी हुई तीन कार्बन की श्रृंखला है। तो इस तरह से एल्डिहाइड समूह के कार्बन को पहला क्रमांक देते हुए हम यहाँ पर क्रमांकन करेंगे। कुल मिलाकर यहाँ पर चार कार्बन हैं और चार कार्बन का से तात्पर्य है कि यह ब्यूटेन का व्युत्पन्न होगा। साथ ही साथ हम यहाँ पर देखें कि तीसरे नंबर के कार्बन पर एक मिथाइल समूह तथा चौथे नंबर के कार्बन पर एक ब्रोमो समूह उपस्थित है। तो इस तरह से पहले हम प्रतिस्थापी को प्रीफिक्स के रूप में लिखेंगे, उसके बाद हम मुख्य जो कार्बन श्रृंखला होती है, जो हम मेन रूट है, उसका नाम लिखेंगे और उसके बाद जो हम हमारा जो मुख्य क्रियात्मक समूह है उसे सफिक्स के तौर पर लिखेंगे। तो यहाँ पर प्रतिस्थापियों में भी हमने नियम जानते हैं हम कि इसमें जो अल्फ़ाबेटिकली इनका नाम लिखा जाता है, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ब्रोमो अल्फ़ाबेटिकली पहले आएगा तो इसका नाम हो जाएगा फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल, और चूंकि यह ब्यूटेन का व्युत्पन्न है तो इसके इसमें के लिए लिखा जाएगा ब्यूटेन ए एल अंत में लगाएंगे तो इसका पूरा जो नाम हो जाएगा वो हो जाएगा फोर ब्रोमो थ्री मिथाइल ब्यूटेनल। इसी तरह से एक दूसरा उदाहरण हम ले रहे हैं फिर से। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि फिर से एक छः कार्बन युक्त यहाँ पर अब हमको रिंग दिखाई दे रही है और उससे जुड़ा हुआ एक सी एच ओ समूह है। तो यहाँ पर भी सी एच ओ जो एल्डिहाइड समूह है वह मुख्य कार्बन श्रृंखला में शामिल नहीं होगा और इसलिए साथ ही साथ यहाँ पर जो छः कार्बन की रिंग है उसमें हम देख रहे हैं कि चौथे नंबर के कार्बन पर एक मिथाइल समूह उपस्थित है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर रिंग का नामकरण करेंगे और उसके बाद जो एल्डिहाइड समूह है उसके लिए पूरा कार्ब एल्डिहाइड सफिक्स जोड़ेंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा four methyl cyclohexane carb aldehyde, ये इस कंपाउंड का नाम होगा। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं कि कई बार हम देखेंगे कि एल्डिहाइड में एल्डिहाइड समूह के अलावा यहाँ पर द्विबंध भी उपस्थित हो सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण देख रहे हैं, एल्डिहाइड समूह है जिसके बाद यहाँ पर एक दूसरे और तीसरे नंबर के कार्बन पर एक द्विबंध उपस्थित है। इसके बाद यहाँ पर एक चौथा कार्बन सी एच थ्री के रूप में उपस्थित है। तो मुख्य रूप से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर चार कार्बन है, यानी कि ये ब्यूटेन का व्युत्पन्न है। साथ ही साथ चूंकि यहाँ पर प्रीफिक्स कोई भी नहीं है, है ना, यहाँ पर पूर्व लग्न के लिए कोई भी प्रतिस्थापी उपस्थित नहीं है और इसलिए हम पहले जो हमारी मेन रूट है, जो मुख्य हाइड्रोकार्बन है उसका नाम लिखेंगे। तो चार कार्बन के लिए जो प्रीफिक्स होगा वो हो जाएगा ब्यूट। और उसके बाद यहाँ पर हम देख रहे हैं कि टू पोजीशन पर, टू और थ्री पर द्विबंध उपस्थित है, तो द्विबंध की स्थिति हम प्रायः उस कार्बन से दर्शाते हैं जिसका नंबर कम होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा टू इन तथा सी एच ओ समूह यहाँ पर जुड़ा हुआ है और उसके लिए हम लिखेंगे ए एल। तो इसका नाम हो जाएगा ब्यूट टू इन अल। हम यहाँ पर जो अल के पहले एक भी लगा सकते हैं, वन लिख सकते हैं, लेकिन ये अंडरस्टूड है क्योंकि मुख्य श्रृंखला है तो नेचुरली जो सी एच ओ समूह है वह पहला कार्बन ही है। तो इस तरह से इस कंपाउंड का जो नाम होगा वो हो जाएगा ब्यूट टू इन अल। यहाँ पर हम देखें कि इसका ये जो महत्वपूर्ण कंपाउंड है और इस कंपाउंड का जो सामान्य नाम होता है वह होता है एक्रोलीन। एक्रोलीन के नाम से यह जाना जाता है। अगला उदाहरण हम ले रहे हैं एक कीटोन का। यहाँ पर हम देखें कि कीटोनिक समूह सी डबल बॉन्ड ओ है और उसके एक तरफ यहाँ पर दो कार्बन की श्रृंखला है, जबकि दूसरी ओर यहाँ पर एक बेंजीन रिंग उपस्थित है। तो यहाँ पर भी हम चूँकि बेंजीन रिंग को हम प्रतिस्थापी के रूप में लिख सकते हैं और इसलिए जो हमारा कीटोनिक समूह होगी उस कार्बन को हम पहला कार्बन देंगे और इस तरह से एक दो तीन ये जो हाइड्रोकार्बन होगा वह जो कीटोन होगा वह तीन कार्बन वाले हाइड्रोकार्बन का व्युत्पन्न माना जाएगा। तो इस तरह से यहाँ पर पहले प्रतिस्थापी को लिखेंगे, फिर उसके बाद हम मेन हमारी जो में मूल रूट है उसको लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पर सफिक्स ओन लिखेंगे। तो यहाँ पर प्रतिस्थापी है फिनाइल समूह, तो ये हो जाएगा वन फिनाइल प्रोपेनोन, इस कंपाउंड का नाम होगा। चलिए इसके बाद हम एक और उदाहरण लेते हैं। जो कीटोनिक समूह है वह रिंग में भी उपस्थित हो सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पांच कार्बन युक्त एक रिंग उपस्थित है जिसमें कि एक कीटोनिक समूह उपस्थित है। तो कीटोनिक समूह वाले कार्बन को ही हम, चूंकि ये रिंग के अंदर उपस्थित है, इसलिए यहाँ पर हम कीटोनिक समूह वाले कार्बन को पहला क्रमांक देंगे और उसके बाद हम क्रमशः इसका नामकरण करेंगे। यहाँ पर हम देखें कि जो तीसरे नंबर का कार्बन है वहाँ पर मिथाइल समूह भी उपस्थित है। तो इस तरह से हम यहाँ पर क्लॉकवाइज जाते हुए नामकरण क्रमांकन करेंगे, क्योंकि ऐसे स्थिति में जो मिथाइल समूह होगा उसे कम अंक मिलेंगे। तो इस तरह से इस कंपाउंड का जो नाम हो जाएगा थ्री मिथाइल, और चूंकि ये रिंग है इसलिए हम लिखेंगे साइक्लो थ्री मिथाइल साइक्लोपेंटेनोन। और यहाँ पर चूंकि वन लिखा भी जा सकता है ओन के पहले और नहीं भी लिखा जा सकता है, तो थ्री मिथाइल साइक्लोपेंटेनोन, ये इस कंपाउंड का नाम होगा। इसी तरह से कई बार हम देखते हैं कि किसी कंपाउंड में एल्डिहाइड समूह या फिर और कीटोनिक समूह दोनों साथ-साथ भी उपस्थित हो सकते हैं। तो यहाँ पर हम ऐसा ही एक उदाहरण ले रहे हैं। यहाँ पर हम देखें कि यहाँ सी एच ओ समूह उपस्थित है और यहाँ पर पांच कार्बन की एक श्रृंखला है जिसमें कि पहले कार्बन पर एक सी एच ओ समूह उपस्थित है तथा जो तीसरा कार्बन है वह कीटोनिक समूह के रूप में उपस्थित है। तो यहाँ पर हम देखें कि जब कीटोनिक समूह मध्य में उपस्थित होगा तो एल्डिहाइड और कीटोन में एल्डिहाइड समूह को जो ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है उसे मुख्य क्रियात्मक समूह माना जाता है, जबकि कीटोनिक समूह को हम उसके बाद वाला क्रियात्मक समूह मानेंगे। तो इस तरह से एल्डिहाइड समूह को प्रेफरेंस देंगे और उसे सफिक्स के रूप में लिखेंगे, जबकि कीटोनिक समूह को हम प्रीफिक्स के रूप में लिखेंगे। और कीटोनिक समूह को प्रीफिक्स के रूप में लिखते समय हम इसके लिए ऑक्सो प्रीफिक्स भी लिख सकते हैं या फिर कीटो प्रीफिक्स भी लिख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये पांच कार्बन युक्त कंपाउंड है, इसलिए यह पेंटेन का डेरिवेटिव होगा। और चूंकि तीसरे नंबर पर कीटोनिक समूह है तो यहाँ इसका नाम हो जाएगा थ्री ऑक्सो पेंटेनल। तो इस तरह से एल्डिहाइड और कीटोन में हमें एल्डिहाइड समूह को प्रेफरेंस देना है और उसी से नंबरिंग करनी है। और हम जानते हैं जिस क्रियात्मक समूह को प्रेफरेंस दिया जाता है तो उसे हम सफिक्स के रूप में लिखते हैं, यानी कि जो कार्बनिक यौगिक है उसके नाम का अंत हम उसी क्रियात्मक समूह से करते हैं। चलिए कुछ और उदाहरण देखते हैं। अब यहाँ पर हम एक और एक विशेष प्रकार के कंपाउंड का उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सी एच ओ समूह है, उसके बाद यहाँ पर C H two C H जिससे जुड़ा हुआ सी एच ओ समूह है, फिर सी एच टू है और उससे जुड़ा हुआ सी एच ओ समूह है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तीन एल्डिहाइड समूह एक ही कार्बनिक यौगिक में उपस्थित हैं। ऐसी स्थिति में यदि हम नामकरण करें, यदि हम दो एल्डिहाइड समूहों को जो कि मुख्य सीधी श्रृंखला में हमें दिखाई दे रहे हैं, यदि हम उन्हें मुख्य श्रृंखला में शामिल करते हैं, डाई अल के रूप में यदि हम लिखते हैं, तो जो तीसरा वाला जो एल्डिहाइड समूह है उसका नामकरण करते नहीं बनेगा। और इसलिए हम यहाँ पर जो तीनों एल्डिहाइड समूह हैं उन्हें हम एक साथ मुख्य श्रृंखला से बाहर रखते हुए इस कार्बनिक यौगिकों का नामकरण करेंगे। तो मुख्य श्रृंखला में हम सिर्फ तीन कार्बन लेंगे, जो कि पहला, दूसरा और तीसरा। तो इस तरह से ये जो कार्बनिक यौगिक है वह तीन कार्बन वाले एल्केन का व्युत्पन्न माना जाएगा। तो इस तरह से इसके लिए प्रीफिक्स हो जाएगा प्रॉप वन टू थ्री ट्राई, क्योंकि यहाँ पर तीन है और तीनों एल्डिहाइड समूहों को हमें कार्ब एल्डिहाइड के रूप में लिखना है, तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा prop one two three tri carbaldehyde. तो इस तरह से हम इसका नामकरण करेंगे। ये काफ़ी महत्वपूर्ण उदाहरण है। इसके बाद हम देखते हैं एक और उदाहरण, जहां पर हम देख रहे हैं कि ये मुख्य रूप से पांच कार्बन वाला एक कीटोन है। इसके तीसरे नंबर वाला जो कार्बन है वह ऑक्सी समूह के रूप में उपस्थित है, जबकि दूसरे और चौथे नंबर के कार्बन पर यह मिथाइल समूह यहाँ पर उपस्थित है। तो यहाँ पर भी हम पहले जो प्रीफिक्स समूह है उसके को के रूप में लिखेंगे, और चूंकि यहाँ पर मुख्य क्रियात्मक समूह हमारा कीटोन है तो कार्बनिक यौगिक के नाम का अंत भी ओन सफिक्स के द्वारा किया जाएगा। तो यहाँ पर इसका नाम हो जाएगा टू फोर डाई मेथाइल पेंटेनोन। तो इस तरह से हम इसका नामकरण करेंगे। अब एक और उदाहरण हम देखते हैं। यहाँ पर उदाहरण है C H two double bond C H two C H O. यहाँ पर भी हम देख रहे हैं कि तीन कार्बन की मुख्य श्रृंखला है और यहाँ पर जो यानी कि ये प्रोपेन का व्युत्पन्न है। साथ ही साथ हम यहाँ पर देखें कि दूसरे और तीसरे नंबर का जो कार्बन है उस पर द्विबंध उपस्थित है। तो हम जानते हैं द्विबंध तथा मुख्य क्रियात्मक समूह दोनों को सफिक्स के रूप में लिखा जाता है। तो यहाँ पर पहले हम लिखेंगे अपना वर्ड रूट और ये हो जाएगा prop two ene one ol. इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं। और यहाँ पर देखें कि यह जो कंपाउंड है बहुत ही महत्वपूर्ण कंपाउंड है और इसका जो नाम होता है, साधारण नाम होता है, वह होता है एक्रोलीन। इसी तरह से हम यहाँ पर एक और उदाहरण देख रहे हैं। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि एक बेंजीन रिंग है जिसमें कि दो एल्डिहाइड समूह उपस्थित हैं। नेचुरली जो एल्डिहाइड समूह है तो उन्हीं कार्बन को हमें पहला और दूसरा क्रमांक देना होगा और इस तरह से यहाँ पर हो जाएगा benzene one two di carb aldehyde, क्योंकि यहाँ पर दोनों ही जो एल्डिहाइड हैं उनके कार्बन को हम मुख्य श्रृंखला में शामिल नहीं कर पाएंगे। तो इसका नाम हो जाएगा benzene one two di carb aldehyde. यह जो एग्जाम्पल है, यह जो कंपाउंड है वह थैलिक एसिड का व्युत्पन्न है और इसीलिए इसका जो नाम है वह होता है थैलिल्डिहाइड। इसी तरह से एक और महत्वपूर्ण उदाहरण हम यहाँ पर लेते हैं। आप देख रहे हैं, यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि पांच कार्बन वाली एक सीधी सी श्रृंखला है जिसके पहले वाले कार्बन पर सी एच ओ समूह उपस्थित है, एल्डिहाइड समूह उपस्थित है। तो ये पांच कार्बन वाला एल्डिहाइड है और इसका सामान्य हम नामकरण करेंगे तो इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा, चूँकि ये पेंटेन का डेरिवेटिव है तो इसका नाम हो जाएगा पेंटेन और साथ में हम सफिक्स के रूप में जोड़ेंगे अल, तो इसका नाम हो जाएगा पेंटेनल। पेंटेनल यह सामान्य तौर पर भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका सामान्य नाम होता है वेरल एल्डिहाइड और ये काफ़ी महत्वपूर्ण यौगिक है और कभी-कभी इन यौगिकों के सामान्य नाम भी पूछे जाते हैं, इसलिए हमें इनके सामान्य नाम तथा आईयूपीएसी नाम दोनों ही पता होने चाहिए। तो इस तरह से हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स के द्वारा ALDEHYDES तथा KETONES का नामकरण करना सीख लिया है। इसके बाद हम सीखेंगे एल्डिहाइड तथा कीटोनों को बनाने की कौन-कौन सी विधियां हैं।